नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन Bansal, vastu कंसल्टेंट। आज फिर मैं आपके साथ एक और नए विषय पर चर्चा करना चाहूँगा। मेरे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में आए हुए मैसेज का जवाब देना चाहूँगा। मेरे पास प्रमोद जी का मैसेज आया है। इन्होंने लिखा है, नॉर्थ फेसिंग हाउस में मेन गेट नॉर्थ ईस्ट यानी ईशान कोने में लगाना सही है या गलत है। देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा कि वास्तुशास्त्र के अनुसार नॉर्थ ईस्ट में यानी ईशान कोने में मेन गेट लगाना बहुत अच्छा माना जाता है। यहाँ पर मेन गेट लगाने से घर के अंदर हमेशा ही खुशहाली आती है। नॉर्थ ईस्ट के भाग में गेट लगाते समय आपको कुछ खास बातों का जरूर ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले तो जब आप अपना main gate north east corner में लगाएं तो मेन गेट आपका बिल्कुल लाइट वेट का होना चाहिए, जाली वाला होना चाहिए और हल्का होना चाहिए। मेन गेट की जो हाइट है वो आपकी चार दीवारी की हाइट के बराबर होनी चाहिए। चार दीवारी की हाइट से ऊंचा आपका मेन गेट नहीं होना चाहिए। मेन गेट लगाते समय मेन गेट के जो पिलर बनते हैं वो पिलर भी आपकी चार दीवारी के बराबर होने चाहिए। मेन गेट के ऊपर आपने जो कलर करना है वो कलर आपने स्काई ब्लू कलर करना है, लाइट ब्लू कलर करना है। मेन गेट लगवाते समय आपने एक बात और ध्यान रखनी है, जब आप मेन गेट लगाएं तो मेन गेट के जब पल्ले बंद होते हैं वो हमेशा इस तरीके से सेटिंग कराना कि वो आपस में टाइट होकर बंद ना हो, हल्का सा गैप उनके अंदर होना चाहिए। अब नॉर्थ ईस्ट में मेन गेट लगाने के फ़ायदे क्या-क्या होते हैं। जब नॉर्थ ईस्ट में मेन गेट लगाते हैं तो मेन गेट के जो आगे का भाग है यानी नॉर्थ ईस्ट जोन है वो हमेशा ही हल्की हो जाती है, खुली हो जाती है, खाली हो जाती है और नीची हो जाती है, जो कि एज पर vastu सबसे अच्छा माना जाता है। सेकंड पॉइंट, मेन गेट जब नॉर्थ ईस्ट के भाग में लगाया जाता है तो पूरे घर की फर्श की ढलान भी नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर की ओर कर दी जाती है। मेन गेट जब आप लगाएं तो मेन गेट के ऊपर आपने भाले नहीं लगाने। वैसे तो आजकल भाले मेन गेट के ऊपर नहीं लगाते, वो ज़माना जा चुका है, लेकिन फिर भी कुछ जगह ऐसा होता है जहां मेन गेट के ऊपर सेफ्टी के हिसाब से भाले लगा लिए जाते हैं। आपने वो भाले नहीं लगाने हैं और मेन गेट की जो ऊंचाई है चार दीवारी की ऊंचाई के बराबर होनी चाहिए। आप इन बातों का ध्यान रखकर अपना main gate north east corner में लगा सकते हैं। आप अपनी किसी भी साइट के बारे में हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप हमें साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो आप हमें साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं।
आपका घर बना हुआ है और आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं, आपको कहीं से कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, तो आप मेरी सभी वीडियो देखकर अपनी समस्याओं का समाधान खुद भी कर सकते हैं। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर साढ़े तीन सौ प्लस वीडियो अपलोड की हुई है। आप मेरी उन सभी वीडियो को देखकर अपनी समस्याओं का समाधान खुद भी कर सकते हैं। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको लगता है कि सही है तो आप अपने यहाँ पर इस प्रकार से छोटे-छोटे उपाय करके अपने घर को सही कर सकते हैं। आपके मन में भी अपनी साइट के प्रति कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप हमारे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में मैसेज लिख सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि वीडियो के माध्यम से आपको आपके क्वेश्चन का आंसर जरूर दूं। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।